How are you? I think all are fine. So government vacancy related update है, आपकी परमानेंट बेसिस जॉब है और सैलरी भी काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे मिलेगी क्योंकि गवर्नमेंट जॉब है और परमानेंट बेसिस पे है, तो सैलरी की तो कोई टेंशन है ही नहीं। तो चलते हैं और चेक कर लेते हैं एक बार कि वैकेंसी किस डिपार्टमेंट में है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, क्या इसकी लास्ट डेट रहेगी। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। तो चलते हैं और चेक कर लेते हैं notification को, जान लेते हैं वैकेंसीज के बारे में। फर्स्ट जो है वर्कशॉप टेक्नीशियंस, पे बैंड रहेगा 9300 से 34,800, जीपी प्री रिवाइज 36। तो देखो इसके अंदर क्या मांगा गया है, फर्स्ट क्लास डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में, 3 ईयर पोस्ट क्वालिफिकेशन इसका मतलब आपके पास होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और संस्कृत में से एक किसी एक ही मैट्रिक में, तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो एक्सपीरियंस वगैरह इसमें नहीं मांगा गया। स्टोर कीपर की जो है इसमें आपके पास बीएससी होनी चाहिए या plus twelfth with science in first division. अगर आपने ट्वेल्थ विद साइंस कर रखी है फर्स्ट डिवीजन से तो आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर 3 year experience in the related field, इसमें 3 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और संस्कृत की। क्लर्क के लिए आपके पास पे बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने कर रखी है बैचलर डिग्री यानी कि बीए ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हो। The candidate will qualify the test prescribe in competent authority including type. तो आपकी जो कॉम्पिटेंसी टेस्ट होगा वो होगा, इसमें कोई भी आपकी जो है एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और संस्कृत, ये सभी में मांगा गया है। 10वीं तक आपके पास हिंदी या संस्कृत होनी चाहिए, जो कि लगभग कैंडिडेट्स के पास मिल ही जाती है। लैब असिस्टेंट 5200 से 22,200 और जीपी रहेगा 1900। BSc 3 year diploma engineering and technology में आपके पास बीएससी होनी चाहिए। टेस्ट होगा, आपको क्वालिफाई करना है। Knowledge of Hindi and Sanskrit up to matrics. देखो ए प्लस ग्रेड यूनिवर्सिटी है जिसको कि नेक के द्वारा ए प्लस ग्रेड मिली हुई है और ये यूनिवर्सिटी है आपके फरीदाबाद की JC Bose university of science and technology. तो notification जो है 17 पेज का है, इसमें फुल इंफॉर्मेशन गिवन है आपकी syllabus regarding, exam pattern related. तो अगर आपको ये चाहिए तो आप जो है कमेंट करके ले सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट जब जेसी बोस की साइट पे जाओगे तो वहाँ पे आप रिक्रूटमेंट ऑप्शन पे जाओगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो 10 मार्च से पहले पहले आपको अप्लाई करना है, 10 मार्च इसकी लास्ट डेट रहेगी और डिमांड ड्राफ्ट लगेगा इस पर 1000 का, 250 एस सी एस टी के लिए और 500 फीमेल कैंडिडेट्स। अगर आप फीमेल हो किसी भी कैटेगरी से हो तो 500 और एस सी एस टी हो तो 250 और बाकी सभी के 1000 जो है चार्ज किए जाएंगे।
सो, पूरी इन्फॉर्मेशन को पढ़ने के बाद ही आप फॉर्म फिल कीजिएगा। एलिजिबिलिटी हमने बता दी है, वैकेंसी हमने बता दी है। रिटर्न टेस्ट जो होगा आपका वो होगा ninety five marks written test के लगेंगे और फाइव मार्क्स आपके यहाँ पे सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के लगेंगे। तो अच्छी तरह से स्टडी करने के बाद ही फॉर्म को फिल कीजिएगा और जो एज लिमिट है वो फोर्टी टू ईयर्स इसमें की गई है। So thank you so much. Video अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूले। ये notification जो है कल ही आया है और अभी टाइम है टेन मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो अच्छी तरह से स्टडी करने के बाद ही इसको अप्लाई कीजिएगा। सिलेबस भी मेंशन है, जो आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो भी मेंशन है, सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। So thank you so much. और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेशन में पूछ सकते हो या फिर आपका कोई सजेशन है तो वो भी आप ज़रूर बताना, ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो बनाया जाए उस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखा जाएगा। Thank you.